हेलो फ्रेंड्स, मैं हूं भोली और स्वागत करती हूं आप सभी का आपके अपने चैनल cook with bholi में। और आज मैं आप सभी के लिए holispecial बहुत ही टेस्टी सी recipe लेकर आई हूं, दही बड़े की recipe. एकदम सॉफ्ट, एकदम मुंह में जाते ही घुल जाएगी, ऐसी टेस्टी बनी है और एकदम सॉफ्ट है ये। तो चलिए इसे बनाना शुरू करते हैं। तो सबसे पहले हम चटनी बनाएंगे खट्टी मीठी वाली। इसके लिए मैंने यहाँ पर आधा कटोरी आमचूर का पाउडर लिया है। एक टेबल स्पून इसमें काश्मीरी लाल मिर्च का पाउडर डालेंगे, आधा चम्मच सौंठ का पाउडर है, एक चम्मच चाट masala, एक टीस्पून यहाँ पर भुना जीरा पाउडर है। अगर आपके पास सौंठ का पाउडर नहीं है तो आप यहाँ पर काली मिर्च डाल सकते हैं या इसे हटा भी सकते हैं, उसके बिना भी ये अच्छी लगती है। एक टीस्पून यहाँ पर मैंने सादा नमक डाला है और आधा टीस्पून यहाँ पर काला नमक डाला। एक टेबल स्पून यहाँ पर सौंफ है। अब इसमें दो कटोरी पानी डाल देंगे और इसे अच्छे से मिक्स कर लेंगे ताकि इसमें कोई भी गुठलियाँ ना रहे। अब इसे गैस पर रखेंगे और इसे पका लेंगे। तो देखिए उबाल आने वाली है इसमें। यहाँ पर मैंने दो डली गुड़ की डाली है, आप चाहे तो यहाँ पर शक्कर भी डाल सकते हैं। और ये देखिए उबाल आ चुकी है इसमें। अब हम फ्लेम को लो कर लेंगे और इसे पकने देंगे। जब तक ये पक रही है तब तक हम दाल चेक कर लेते हैं। तो यहाँ पर मैंने दो कटोरी उड़द की दाल ली है और एक कटोरी मूंग की दाल ली है। इसको रात भर के लिए मैंने भिगा लिया था, उसके बाद उसके बाद मैंने पीस लिया इसे। अब इसमें एक चम्मच नमक डाल देंगे या स्वाद अनुसार, और एक चौथाई छोटा चम्मच मैंने यहाँ पर हींग डाला है। तो ये उड़द की दाल है, बहुत हैवी होती है, इसलिए मैंने यहाँ पर हींग डाला है। हींग से इसे पचाने में बहुत ही आसानी होगी और इसका टेस्ट भी अच्छा आएगा। अब इसे बहुत ही अच्छे से हमें फेंट लेना है। तो हाथ में थोड़ा सा पानी लगा लीजिए और इस तरह अच्छे से फेंटिए आप इसे। इसी तरह से लगभग दस मिनट के लिए मैंने इसे फेंट लिया है। तो होटल में आपने देखा होगा कभी भी इसी तरह से फेंटते हैं वो लोग, और बहुत बिना सोडा के भी बहुत अच्छी बनती है जो बड़ा है वो। तो चाहे मूंग बड़ा हो चाहे उड़द वाली बड़ा हो, जब इस तरह से हम फेंटते हैं ना तो एकदम सॉफ्ट बनती है जो बड़ा है। और हमारी जो दाल है वो अच्छे से फेंटा है कि नहीं ये चेक करने के लिए हमने यहाँ पर एक कटोरी में पानी रखा है। तो जब हम इसमें दाल डालेंगे थोड़ा सा तो यह ऊपर में ही तैर रही है, इसका मतलब है ये हमारी जो दाल है वो अच्छे से फिट चुकी है। अब इसे हम साइड में रख लेते हैं। और ये देखिए चटनी भी हो गई है दस मिनट में। लगभग दस मिनट के लिए मैंने इसे लो फ्लेम पर पका लिया है। और ये रखे रखे थोड़ी सी और गाढ़ी हो जाएगी, तो इतना ही मैंने रखा है इसे पतला। गैस को मैंने बंद कर दिया है, इसे भी साइड में रखते हैं। और अब हरी चटनी बना लेते हैं। तो इसके लिए मैंने यहाँ पर धनिया लिया है, हरी मिर्ची है, नींबू है, अदरक है डेढ़ इंच और तीन लहसुन की कलियाँ हैं।
तो सारी चीज़ों को हम इसमें डाल देंगे मिक्सी के जार में। एक नींबू निचोड़ देंगे और अदरक को बारीक काट करके डालेंगे इसमें ताकि ये अच्छे से पीस जाए। अगर आपके पास पुदीना की पत्तियाँ हैं तो आप वो भी डाल सकते हैं यहाँ पर, और भी अच्छा टेस्ट आएगा। मेरे पास अभी नहीं है तो मैं नहीं डाल रही हूँ इसमें। तो ये लीजिए हमारी हरी चटनी भी बन करके तैयार है। इसको भी रखते हैं साइड में। यहाँ पर मैंने तीन कप दही लिया है। दही हमारी बहुत ज़्यादा खट्टी नहीं है, ताज़ी दही है। अब इसमें पाँच छः टेबल स्पून मैंने शक्कर डाला है पिसा हुआ। तो आपको जितना भी मीठा चाहिए उसके हिसाब से यहाँ पर आप शक्कर डाल दीजिए पीस करके, तो ये बहुत ही जल्दी खुल जाती है। या आप चाहें तो मिक्सी के जार में डाल करके शक्कर और दही एक साथ फेंट भी सकते हैं। तो दही भी हमारी रेडी है। अब एक बर्तन में यहाँ पर मैंने पानी लिया है, इसमें एक चम्मच नमक डाल देंगे, इसे मिक्स कर लेंगे और इसे भी साइड में रख देंगे। यहाँ पर मैंने कढ़ाई चढ़ा दी है, तेल गरम हो चुकी है अच्छे से। हम इसमें एक एक करके ये सारे वड़े डालते जाएंगे। और मैंने यहाँ पर गोल रखा है, जब हम पानी में इसे डुबाएंगे ना, उसके बाद जब प्रेस करके देंगे तो ये वैसे भी चपटी हो जाएगी, इसलिए मैंने यहाँ पर गोल रखा है इसे। तो तेल हमारा अच्छे से गर्म हो गया था, उसके बाद मैंने मीडियम कर दिया था फ्लेम को, और मीडियम फ्लेम पर इसे हम तल लेंगे अलट पलट करके, ताकि अच्छे से ये अंदर तक सिक जाए। तो देखिए मैंने इसमें सोडा वगैरह कुछ भी नहीं डाला है और बहुत ही अच्छे हमारे वड़े बन करके तैयार हो रहे हैं। देखने में ही बहुत प्यारे लग रहे हैं ना, साइज़ में भी थोड़े से फूल चुके हैं ये, क्योंकि हमने दाल को बहुत अच्छे से फेंटा है। जितना अच्छा आप दाल को फेंटेंगे उतने ही ज़्यादा अच्छे आपके वड़े बनेंगे। तो देखिए प्यारा सा गोल्डन सा कलर आ गया है। अब हम इसे निकाल देंगे और जैसे ही निकालेंगे तुरंत हम, हम इसे पानी में डुबा देंगे। नमक वाला जो पानी हमने रखा है ना, उसी में डालते जाएंगे। दूसरे बैच का भी इसी तरह से तल लेंगे। और ये देखिए सारे वड़े मैंने इसी तरह से पानी में डुबा दिए हैं। जो नमक वाला पानी हमने रखा था ना, उसी में डाल देंगे सारे वड़े। तो इसे रखे हुए लगभग पाँच से सात मिनट हो गए हैं मुझे। तो चलिए अब हम इसे सर्व कर लेते हैं। तो इस तरह दोनों हथेलियों के बीच में आप रखिए, हल्का सा प्रेस कर दीजिए। उसके बाद इसके ऊपर में हम मीठी दही डालेंगे, आमचूर की चटनी, चाट masala, भुना जीरा पाउडर, हरी चटनी, ऊपर से इसमें हम अनार के दाने डालेंगे और ये बारीक वाली सेव है। आप चाहें तो इसमें लाल मिर्च का पाउडर भी डाल सकते हैं और कटी हुई प्याज भी डाल सकते हैं। और ये लीजिए, तैयार है हमारे दही बड़े। बहुत ही सॉफ्ट और बहुत ही टेस्टी बने हैं। तो आप सभी को भी ये बहुत ही ज़्यादा पसंद आएगी। एक बार आप इस तरीके से ज़रूर बना करके देखिए। और अगर आपको आज की recipe अच्छी लगी हो तो प्लीज़ वीडियो को लाइक कीजिए। और अगर आप इस चैनल पर नए हैं तो प्लीज़ सब्सक्राइब करना ना भूलें। और ये लीजिए, बहुत ही टेस्टी हमारे वड़े बने हैं, दही वड़े। कितनी सॉफ्ट है, आप देख सकते हैं। तो चलिए मिल, मिलते हैं अगले वीडियो में, तब तक के लिए जय श्री कृष्णा।